टेनेंट जो है, भाड़ूत, वो सेकेंड क्लास सिटीजन नहीं है। अब ये मुझे क्यों कहना पड़ रहा है? क्योंकि टेनेंट्स को एक हमेशा एहसास दिलाया जाता है कि आप ओनर्स से कम ओहदे के लोग हों। आपकी फैमिली है, आपके फैमिली वालों को याद दिलाया जाता है, आपको याद दिलाया जाता है अगर आप टेनेंट हो कि हम आपको कुछ भी नहीं गिनते, आप, आपके जैसे लोग आते जाते हैं इस बिल्डिंग से, लेकिन हम जो ओनर्स हैं हम फैल के रहते हैं, चौड़े में चलते हैं, और आप लोग जो टेनेंट्स हो भाड़ूत, तो ठीक है यार, तुम लोग आते हो जाते हो, हम लोग टॉलरेट कर लेंगे, लेकिन तुम्हारी कोई औकात नहीं है। इस तरह से बिहेवियर में भी पता चलता है, और खास करके मैनेजिंग कमिटीज जब उनके साथ व्यवहार करते हैं, बात करते हैं, तो भाड़ूत का कोई औकात नहीं है ऐसे महसूस कराया जाता है, और ये कई तरीकों से कराया जाता है। तो मैं इन बातों पर डिस्कस करना चाहता हूं। तो पहले मैं एक simple straight forward common sense वाली बात कह दूं, हालांकि वो कंट्रोवर्शियल होने वाला है, यानी कि है बड़ा सिंपल लेकिन फिर भी कंट्रोवर्शियल। भाड़ूत एग्जैक्टली वो सारे हक को एंजॉय करता है, वो सारे अधिकारों को एंजॉय करता है जो एक ओनर, वो घर का जो ओनर है ना, वो एंजॉय करता है। हर एक जो प्रिविलेज है उस ओनर का, वो सारे प्रिविलेजेस भाड़ूत को आते हैं by virtue of renting the flat for 11 months और 33 मंथ्स और व्हाटएवर, कोई भी पीरियड हो। इस बात को मैं थोड़ा खोल के एक्सपांड करके आपको समझा रहा हूं। जो जब कोई भाड़े पे एक घर लेता है, उस घर के साथ कौन सी सहूलियतें हैं, जैसे कि पार्किंग, जैसे कि लिफ्ट का इस्तेमाल करना, जैसे कि बिल्डिंग के कॉमन एम्यूनिटीज का इस्तेमाल करना, जैसे कि बच्चों का खेलने का अधिकार या बूढ़े बूढ़ों का, बुजुर्गों का बेंच पे बैठने का अधिकार या वॉक लेने का अधिकार, जैसे कि घर में म्यूजिक बजाने का अधिकार, जैसे कि कोई भी आ, किसी भी सोशल फंक्शन अगर ऑर्गेनाइज किया जाता है तो वो सोशल फंक्शन, जैसे कि कुछ सोसाइटीज में होली का फंक्शन होता है या दिवाली का फंक्शन होता है, अगर सोसाइटी के स्तर पे ऑर्गेनाइज किया गया है वो टेनेंट्स जो हैं, भाड़ुत जो हैं, उनका एग्जैक्टली वही राइट्स बनते हैं जो हर सोसाइटी मेंबर ओनर के राइट्स बनते हैं, क्योंकि उस पीरियड के लिए 11 महीने या 33 महीने के लिए दे आर प्रैक्टिकली ओनर्स. उनका ओहदा जो है ओनर से अलग नहीं है। दोबारा मैं कहता हूं, उनको किसी तरह से आप डिफरेंशिएट नहीं कर सकते हो, किसी तरह से उनके साथ डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हो, including use of club house, use of swimming pool etcetera, जो उस फ्लैट के साथ जुड़ा हुआ है। Use of club house, use of swimming pool, use of playground, use of ground, use of parking, जो उस फ्लैट से जुड़ा है, whether it is closed parking, open parking, guest parking, उनके अगर गेस्ट आते हैं तो उनके गेस्ट को एग्जैक्टली उतना रिस्पेक्ट मिलना चाहिए और उसी तरह का ट्रीटमेंट मिलना चाहिए जो किसी भी और रेगुलर मेंबर होम ओनर को के उनके गेस्ट को मिलता है। Exactly the same, no differentiation whatsoever. ऐसा क्यों है तो मैं आपको समझाता हूं। उसकी, उसका कानूनन एक बेसिस है, उसका एक संवैधानिक बेसिस है। What is a leave and licence rental contract? वो एक टाइप का कॉन्ट्रैक्ट है। वो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर क्या आता है? कॉन्ट्रैक्ट के अंदर यह आता है कि landlord से आप घर उस पीरियड के लिए, 11 महीने के लिए, 33 महीने के लिए या एनी अदर पीरियड के लिए आप ले रहे हो। Whether you are taking it on lease और whether you are taking it on rent और एनी अदर बेसिस, आप कॉम्पेंसेट कर रहे हो ओनर को और आप उस घर को, उस फ्लैट को या उस प्रॉपर्टी को ले रहे हो as it contains all amenities and all rights, वो सारे आप इनहेरिट कर रहे हो उन 11 महीने या 33 महीनों के लिए, उस पीरियड के लिए। एंटायरली उसके अंदर जो कुछ भी है उस घर के साथ, वो सारे राइट्स आपको आते हैं। मेक नो मिस्टेक। अब मैं इस बात को जरा खोल के विस्तार में समझाता हूं। दोस्तों, सिंपल सी बात है, कॉमन सेंस वाली बात है, सबको पता होना चाहिए, लेकिन पब्लिक को पता नहीं है। और जिन लोगों को पता होना चाहिए कि ये मेरा राइट है, उनके मुंह से वो बोल नहीं पाते हैं, उनके मुंह से निकलता नहीं है, क्योंकि उनके अंदर एक इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स डाल दिया गया है कि तू भाड़ूत है, तेरी औकात नहीं है यहां पे रहने का, तूने पैसे दिए हैं इसलिए रह रहा है और हमारी मेहरबानी से रह रहा है। इस तरह से मैनेजिंग कमेटी वाले जताते हैं और वो landlord को कभी-कभी बुली भी करते हैं, landlord को डराते भी हैं कि तुम्हारा भाड़ूत हमको बहुत तकलीफ दे रहा है, उसको गिल्टी फील करवाते हैं।
तुम्हारा भाड़ू तकलीफ दे रहा है। किस तरह से तकलीफ दे रहा है? वो घर में नॉनवेज कुक करता है। I give you examples. अब नॉनवेज कुक करना, पेट्स रखना वगैरह जो भी हैं, वो सारी बातों को मैं टैकल करूंगा। बैचलर होना, गर्लफ्रेंड्स को घर बुलाना, बॉयफ्रेंड्स को घर बुलाना, अनजाने मर्दों को घर बुलाना या अनजाने औरतों को या अनजाने दोस्तों को घर बुलाना, घर में पार्टी मनाना, घर में शराब पीना, इन सारी बातों को लेकर मैं विस्तार में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। सुनिए। पहली बात कि आप अपने घर के अंदर, जनरल बात है, एक इंग्लिश में कहावत है, अ मैन is the, वो कैसा है, the man is the lord of, यानी उसको घर को कैसल माना जाता है। A man's house is his castle. A man's house is his castle. Castle क्या होता है? कैसल, कैसल मतलब किला, गढ़। तो एक राजा का गढ़ के ऊपर जैसा उसका वर्चस्व होता है, उसी तरह से एक इंसान के घर के ऊपर उसका पूरा वर्चस्व होता है। He owns it in a very complete way. अब उस घर के अंदर वो क्या करता है सिवाय कि लोगों को डिस्टर्ब करना, उतने को छोड़ के, और डिस्टर्ब करना भी एक लिमिट के अंदर, ओके। थोड़ा बहुत डिस्टर्ब आपको होना ही है अगर आप कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में रहते हो, चाहे वो बंगलो और विला टाइप का हो, चाहे वो फ्लैट्स का हो। बच्चे लोग खेलते हैं, खेलेंगे, आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा क्योंकि वो बच्चे हैं। बुजुर्ग लोग खांसते हैं या उल्टी करते हैं और आपके बाथरूम से सुनाई देता है उनका खांसना, उल्टी करना, वो सब आवाजें आपको बर्दाश्त करना पड़ता है। You have to tolerate it, क्योंकि वो ओनर का राइट है। आप ये नहीं कह सकते हो कि आपकी बूढ़ी मां करती है सुबह सुबह उठ के, करती है भाई, उनको अल्सर्स होगा, उनका पता नहीं एसिडिटी होगा, पता नहीं क्या क्या होगा। करती अगर हैं तो चुप रहो और टॉलरेट करो, क्योंकि वो तुम्हारा धर्म है as a as as you are living in a cooperative housing society. अब वो भाड़ूत भी अगर है तो भी आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा और ओनर है तो भी बर्दाश्त करना पड़ेगा। अगर आपका ओनर शराबी है, I don't like, मुझे भी शराबी पसंद नहीं है, मुझे भी चरसी लोग पसंद नहीं है, मैं खुद शराब नहीं पीता हूं, लेकिन अगर बाजू वाला शराबी है, it is not in the place of the managing committee to say anything to him. Managing committee के हिस्से में नहीं आता है कि आप भाडुत, स्पेशली मैं भाडुत की बात कर रहा हूं, लेकिन चलिए ओनर अगर कोई है, वो उसकी, उसका प्राइवेट मैटर है, उसका प्राइवेट मामला है और आपको I am sorry tolerate करना होगा। हाँ, वो अगर न्यूसेंस क्रिएट करता है, आपके दरवाजे की घंटी बजाता है, चिल्लम चिल्ली करेगा, ठीक है, तो there are actions to be taken, private actions, वो मैनेजिंग कमेटी का काम नहीं है।